नमस्कार दोस्तों सौगत हैपका मेरे यूट्यू चैनल सतना नर्शरी में आज इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम घर पर ही रखी अद्रक से उसके पौधे को त्यार कर सकते हैं जैसा कि आप देख पा रहे होंगे मेरे पास यह घर की अद्रक है और इससे हम इसके प्रड़े त्यार करने में सबसे पहले आपको क्या देखना है यह इसकी आँख पाहर निकले हुए रहनी चाहिए यहां पे है और बीस तरह कई जगे हो सकती है अगर आपको अपने अद्रक पर यह आँख यह नहीं दिख रहे हैं तो आपको क्या करना है बस इसे पानी में 24 12 घंटे के लिए फुला देना है उसके बाद अद्रक को लगाने के लिए हमें एकदम सॉफ्ट मिट्टी लेना है अगर आपके पास जैसे बड़ा पॉट है तो आप क्या करिए कि बड़े पॉट में आप इसे साइड में उसके लगा सकते हैं ठीक है मैंने एकदम सॉफ्ट मिट्टी ली है और इसमें रेट भी मिक्स है कोको पीड भी है और गोबर की खाद भी है अद्रक को हमें लगाने के लिए क्या करना है इसे ज्यादा नीचे नहीं गाड़ना है और आख वाला हिस्सा इसे उपर की तरफ रखना और बस मिट्टी से दबा और इसे बस थोड़ा थोड़ा पाणी जेना है डारेक सऊंलाइट में नहीं राखनाओ से चाहदा पानी नहीं देना है ज्यादा पानी आप दोगे तो यह सळ जाएगी और सढ घेएसे कई त्यार नहीं हुआ आप मैं दिखाता हो हुआ है किए द्रक का मैंने इन अधे पोधा लगाया था यह दिखिए मैंने इसे एकदम उपर ही रखा हुआ है बिल्कुल इसे अंदर नहीं यहां से नहीं पत्तियां भी निकलने वाली है कुछ पत्तिया निकल चुकी है यह एक महिने बाद का रिजल्ट है जो आपको इसके पत्तियां देखनों के मिनेंगी तो आपको इसे काफी खुसी होगी आपको द्रग जरूर अपनी बालकनी और या फिर आपके होम गड़ाने तो इसे वहां जरूर लगाना चाहिए इससे क्या होगा आपकी बालकनी में कई तरह तरह के फरफार के आपके पस पौदे होंगे जो देखने में काफी खुबसूरत पनाते हैं आपकी बाल करने को तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अंगले वीडियो में मैं आपको फिर मिलूँगा तब तक के लिए थैंक्यू वेरी मुच